आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो को पूरा ही सुने। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, यदि आप दही वाली ग्रेवी की सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसे मध्यम आंच पर पकाएँ और इसमें उबाल आने के बाद ही नमक डालें। इससे दही फटेगा नहीं और सब्ज़ी भी स्वादिष्ट बनेगी। नंबर टू, पानी में नमक मिलाकर किचन स्लैब साफ़ करें या पोछा लगाएँ। इससे घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है और कीड़े मकोड़े भी दूर रहते हैं। नंबर थ्री, पिसी हुई हल्दी को ख़राब होने से बचाने के लिए उसमें साबुत लाल मिर्च रख दें, हल्दी ख़राब नहीं होगी। फ्रेंड्स, हम जब भी हल्दी लेकर आते हैं और ज़्यादा मात्रा में हल्दी आती है और हम उसे स्टोर कर करके रखते हैं, इससे वो ख़राब ना हो, इसलिए उसमें साबुत लाल मिर्च रख दें, हल्दी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। नंबर फोर, एक टेबल एक टीस्पून शक्कर को भूरा होने तक गर्म करें। केक के मिश्रण में इस शक्कर को मिला दें। ऐसा करने पर केक का रंग अच्छा आएगा। नंबर फाइव, दाल को बनाने से पहले कम से कम 10 से 15 मिनट पानी में भिगो कर रखें। ऐसा करने से दाल थोड़ी फूल जाएगी और इसे पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। नंबर सिक्स, सुबह खाली पेट एलोवेरा जूस पीना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इससे चेहरे पर ग्लो आता है, यह आपको बीमारियों से बचाता है, साथ ही पेट की आंतों को जलन को शांत करता है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये टिप्स अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही सुनिएगा, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। हो सकता है कोई भी टिप्स आपके बहुत काम की हो। नंबर सेवन, हरा धनिया की पत्तियों को तोड़ने के बाद इसकी डंडियाँ फेंके नहीं, छाया में सुखा लें। हरा धनिया ना हो तो इन डंडियों को प्रयोग करें। नंबर एट, जहाँ चींटियाँ ज़्यादा होती हों वहाँ हल्दी पाउडर या नमक फैलाकर डाल दें, चींटियाँ भाग जाएंगी। फ्रेंड्स, जहाँ चींटियाँ ज़्यादा आती हैं आपके घर में तो वहाँ पर आप हल्दी पाउडर या नमक फैलाकर डाल दें, इससे चींटियाँ चली जाती हैं। नंबर नाइन, तर खरबूज को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसकी महक पूरे फ्रिज में रखी सामान में आ जाती है। नंबर टेन, आटा गूंथने के बाद उसमें थोड़ा सा तेल लगा दें तो वह मुलायम बना रहता है। नंबर इलेवन, काला जीरा सीधे चबाएं या एक गिलास पानी में एक चम्मच जीरा उबाल कर पिएं, एसिडिटी से राहत मिलती है। नंबर ट्वेल्व, लौकी में फाइबर की मात्रा अच्छी होती है जो पेट की समस्याओं को दूर आ, करने, पाचन समस्याओं को आ, सुधारती भी है। लौकी का जूस पीने से एसिडिटी की समस्या दूर होती है। फ्रेंड्स, लौकी में फाइबर की मात्रा अच्छी होती है जो पेट की समस्याओं को पचाने में, पाचन क्रिया में भी ये आपकी मदद करती है। लौकी का जूस पीने से एसिडिटी की समस्या भी दूर होती है। नंबर थर्टीन, सेब के सिरके को पानी में मिलाकर चेहरे पर लगाने से ओपन पोर्स की समस्या दूर होती है।
नंबर फोर्टीन, पनीर पकौड़े बनाते समय बैटर में थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स मिला देने से पकौड़े बहुत क्रंची बनते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप पनीर के पकौड़े बना रहे हैं तो आप उसमें ब्रेड क्रम्स ज़रूर मिलाएँ, इससे आपके पकौड़े बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनेंगे। नंबर फिफ्टीन, हलवा बनाते समय अगर चीनी ज़्यादा पड़ जाए तो मखाने को पीसकर हलवे में मिक्स कर करने से हलवे का मीठापन कम हो जाएगा। नंबर सिक्सटीन, काला चना चाट को बनाते समय भुना जीरा पाउडर और नींबू का रस इस्तेमाल करने से चाट टेस्टी बनती है। नंबर सेवनटीन, सूजी के हलवे में पानी की जगह दूध का इस्तेमाल करने से हलवा अधिक स्वादिष्ट बनता है। फ्रेंड्स, यदि आप सूजी का हलवा बना रहे हैं तो आप पानी की जगह दूध का भी इस्तेमाल करके देखिए, आपका हलवा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नंबर एटीन, चेहरे धोने के लिए दिन में एक बार सफ़ेद पानी के जगह चावल के पानी से धोएँ, चेहरे का रंग गोरा होने लगेगा। नंबर नाइनटीन, छिपकली आने वाले जगह अंडे के छिलके को रखने से छिपकली भाग जाएगी। फ्रेंड्स, जहाँ पर आपको लगता है कि यहाँ पर छिपकली आती है तो वहाँ पर आप अंडे के छिलके को रख दें, वहाँ पर छिपकली नहीं आएगी, वहाँ से वो भाग जाएगी। नंबर ट्वेंटी, फूल गोभी के टुकड़ों को नमक वाले पानी में डाल देने से उसमें छिपे कीड़े पानी के ऊपर आ जाते हैं। नंबर ट्वेंटी वन, आलू पालक की सब्जी बनाते समय बारीक कुटा हुआ लहसुन, मैजिक मसाला और धनिया पाउडर मिलाने से स्वाद अच्छा आता है। नंबर ट्वेंटी टू, केले को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए क्योंकि यह हमेशा वातावरण से ही आ, से ही है और फ्रिज में रखने से ख़राब हो जाता है। फ्रेंड्स, हमें केले को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, इसे हमें खुले वातावरण में ही रखना चाहिए। फ्रिज में रखने से केला ख़राब हो जाता है। नंबर ट्वेंटी थ्री, अगर घर में रखी कैंची ठीक तरह से काम नहीं कर रही है तो उसका धार बढ़ाने के लिए कैंची को नमक के डिब्बे में दो से तीन मिनट चलाएँ। ऐसा करने से कैंची ऐसा आ, करने से कैंची की धार बढ़ जाएगी। फ्रेंड्स, यदि आपकी कैंची की धार कम हो रही है तो आप नमक के डब्बे में कैंची को दो से तीन मिनट ऐसे ही लगातार चलाते रहें, इससे आपके कैंची की जो धार है वो तेज़ हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी फोर, दाल में नमक अधिक हो तो उसमें एक टेबल स्पून फ्रेश क्रीम मिला दें। नंबर ट्वेंटी फाइव, स्प्राउट्स को अधिक समय तक फ्रेश रखने के लिए इसमें नींबू का रस मिलाकर फ्रिज में रखें। नंबर ट्वेंटी सिक्स, गर्मी के मौसम में खाने के बाद गुड़ खाएँ और टमाटर की चटनी, नारियल और पेठा भी अपने आहार में शामिल करें, इससे भी लू लगने का खतरा कम होता है।
नंबर ट्वेंटी सेवन, साबुत मसालों के कारण अगर सब्ज़ी का तीखापन बढ़ गया है तो उसे कम करने के लिए फ्रेश क्रीम, दही और ताज़ी मलाई फेंट कर डालें, तीखापन और कम हो जाएगा। फ्रेंड्स, यदि आपका साबुत मसालों के कारण सब्ज़ी में तीखापन बढ़ गया है तो उसे कम करने के लिए आप उसमें फ्रेश क्रीम, दही या फिर ताज़ी मलाई फेंट कर डालें, इससे तीखापन सब्ज़ी का कम हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी एट, सूखी सब्जियों का स्वाद बढ़ाने के लिए उसमें दरदरा पिसा हुआ मूंगफली पाउडर मिलाएं। नंबर ट्वेंटी नाइन, कुकर में दाल अगर बाहर आ रही है तो उसमें एक चम्मच घी या तेल मिला दें, इससे दाल उबलकर बाहर नहीं आएगी। नंबर थर्टी, पैरों के तलवों तलवे में विक्स लगाने से सीने का कफ ठीक हो जाता है और सर्दी जुकाम भी नहीं होता है। फ्रेंड्स, यदि आप पैरों के तलवों में विक्स लगाएंगे तो जो सीने में जो कफ की समस्या है या फिर सर्दी लग गई है, जुकाम हो गया है, तो वो इससे ठीक हो जाएगा। नंबर थर्टी वन, सेब खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, गले में दिक्कत हो सकती है। नंबर थर्टी टू, बासी मुंह रोज़ाना दही इस्तेमाल करने से आपके लीवर की पाचन क्रिया ठीक होती है। नंबर थर्टी थ्री, रोज़ाना रोटी नरम और फूली हुई खाने से कमर की चर्बी नहीं बढ़ती है। नंबर थर्टी फोर, पानी को साफ करने के लिए दो तीन मिनट के लिए फिटकरी मिला दें, दो तीन मिनट के लिए उसमें फिटकरी मिला दें, पानी साफ हो जाएगा। नंबर थर्टी फाइव, मूली के दो चम्मच रस में शक्कर मिलाकर पीने से खट्टी डकार आना बंद हो जाती है। फ्रेंड्स, मूली के दो चम्मच रस में आप शक्कर मिला लीजिए, इससे जो आपको खट्टी डकार आने की समस्या है वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। नंबर थर्टी सिक्स, जौ का छना हुआ आटा, तिल और शक्कर प्रत्येक बारह बारह ग्राम लेकर महीन पीसकर शहद में मिलाकर चाटने से गर्भपात नहीं होता है। फ्रेंड्स, जौ और चना का जो आटा होता है, तिल और शक्कर प्रत्येक को बारह बारह ग्राम लेकर महीन पीस लें, इसे शहद मिलाकर चाटने से गर्भपात नहीं होता है। फ्रेंड्स, आज आपको ये टिप्स कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत अच्छी लगे तो इसे फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपना फीडबैक भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक ही थी।